हेलो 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 प्यारे बच्चों, मैं हूं Conversion पांडे और आप देख रहे हैं Free Radical Classes. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक नए Conversion में। जल्दी से आइए शुरू करते हैं आज का Conversion. और आज मैं कराया हूं आपके लिए क्या, आज हम बनाएंगे Aniline से Chlorobenzene. सबसे पहले हम एक ही काम करते हैं, वो क्या होता है, हमेशा स्ट्रक्चर ड्रॉ करना सीखते हैं। तो Aniline का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है। Aniline एक प्राइमरी अमाइन है। प्राइमरी अमाइन मतलब जिसपे दो एच हो और एक आर ग्रुप हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी अमाइन बोलते हैं। अगर नहीं पता है तो साइड में ऐड कर लो ये बात को। और Chlorobenzene मतलब बेंजीन प्लस क्लोरीन, तो बेंजीन और क्लोरीन को जोड़ के लिख दिया तो क्या बन गया, Chlorobenzene बन गया। ओके, तो देखते हैं फटाफट जल्दी से Aniline से कैसे Chlorobenzene बनाते हैं। बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले मैंने Aniline लिख लिया है। अब इस पर कुछ भी डालने से पहले डा-, सो, मतलब देख लेते हैं क्या डालते हैं। ओके, क्या डालते हैं Aniline के ऊपर। तो मैं यहाँ पर NaNO2 लेता हूँ। NaNO2 क्या होता है, सोडियम नाइट्राइट, नाइट्राइट ट बोल रहा हूँ, ठीक है ना। ओके, सोडियम नाइट्राइट और HCl मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इन दोनों की रिएक्शन कराता हूँ जिससे मेरा बनता है nitrous acid. Direct nitrous acid क्यों नहीं डाल देना हूँ, क्योंकि ये अनस्टेबल होता है, ये आप इसे आप बना के रख नहीं सकते हो, तो हम इसे फ्रेशली प्रिपेयर्ड हमेशा बनाते हैं और इसे मैंने बना लिया। अब इस नाइट्रस एसिड को मैं क्या करूँगा, डालूंगा किसके ऊपर, Aniline के ऊपर डालूंगा। तो या तो मैं लिख दूं डायरेक्ट ऐसे NaNO2 plus HCl, तो मैं क्या बोलूँगा, सोडियम नाइट्राइट प्लस HCl, मतलब एक्चुअल मैं डाल क्या रहा हूँ, नाइट्रस एसिड ही डाल रहा हूँ। और टेम्परेचर कैसा रखता हूँ, वेरी लो, तो मैंने इसे जीरो डिग्री पे करा। अब ये कौन सी रिएक्शन है, तो मैं ये डाइजोनियम सॉल्ट प्रिपरेशन कर रहा हूँ। देखो एक बात जान लो, Aniline पर जनरली आपको कोई भी चीज़ और बनानी हो, मतलब Aniline से कुछ भी बनाना हो, तो आप 90% टाइम देखोगे कि आपको डाइजोनियम सॉल्ट के थ्रू होके ही जाना पड़ेगा। तो इसीलिए डाइजोनियम सॉल्ट रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट जाती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी ट्वेल्थ में बहुत वैल्यू है। तो हमने क्या करा, सोडियम नाइट्राइट प्लस HCl या नाइट्रस एसिड डाल दिया, और नाइट्रस एसिड डालने पे क्या बन जाएगा, ये आपका बेंजीन, बेंजीन बन गया, और बेंजीन के संग क्या बना हुआ पर डाइजोनियम, इसका नाम क्या है, डाइएजोनियम, और ये साथ में क्या है, क्लोराइड, <coughs> क्लोराइड बना हुआ है। तो तीन चीजें इसका हो गई, इसका नाम जोड़ के क्या बन जाएगा, Benzene Diazonium Chloride बन गया ये आपका। ओके, अब यहाँ मैंने दूसरी चीज क्या लिखी हुई है, सोडियम नाइट्राइड, ये ट्राइड है और ये ट्राइट है। तो सोडियम नाइट्राइड क्या होता है, NaNO2, और सोडियम नाइट्राइड क्या होता है, Na3N, ठीक है ना। दोनों में डिफरेंस क्लियर होना चाहिए। बहुत बार वर्ड्स हम लोग सुनते हैं और हमें एक जैसा फील होता है, तुम कंफ्यूज आते हैं, तो मैंने दोनों के यहाँ पे नाम लिख दिया। आगे देखते हैं, अब Benzene Diazonium Chloride पे हम क्या डाल सकते हैं, तो यहाँ पे दो पाथ हैं, एक मैंने ऊपर के लिए दिखाया, एक नीचे के लिए दिखाया है। यहाँ पे डाला हुआ है Cu2Cl2, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं Cuprous Chloride. क्या बोलते हैं, Cuprous Chloride बोलते हैं, ठीक है ना। और इसे या तो बोल सकते हो कॉपर फर्स्ट क्लोराइड, मतलब फर्स्ट मतलब ऑक्सीडेशन कितनी है कॉपर की, यहाँ प्लस वन है। अच्छा एक बात समझाता हूँ, ये क्यूप्रस क्यों लिखा जा रहा है। तो देखो कॉपर की दो ऑक्सीडेशन स्टेट हैं, एक कौन सी होती है, एक होती है प्लस वन, एक कौन सी होती है, प्लस टू होती है, ठीक है ना। ओके, हाईएस्ट और ये क्या है, लोएस्ट है, या एक कम वाली बोल लो, लोएस्ट क्या, एक कम वाली बोल लो, ज़्यादा अच्छा है। तो जब हाईएस्ट में होगा तो नाम में क्या लगता है, एक लगता है, और जब एक कम वाले में होता है तो क्या लगता है, अस लगता है। तो ये क्या है, फर्स्ट वाली है, एक कम वाली मतलब फर्स्ट, एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट और है, फर्स्ट और सेकंड। तो सबसे हाईएस्ट कौन सी, सेकंड, तो नाम में एक लग जाएगा जब भी सेकंड होगी, और जब फर्स्ट होगी तो नाम में अस लग जाएगा, इसीलिए नाम क्या है, Cuprous Chloride. तो Cuprous Chloride डालेंगे और ये रिएक्शन किसने दी है? सैंडमेयर ने। तो सैंडमेयर ने ये रिएक्शन कराई थी। सैंडमेयर ने क्या करा? Cuprous Chloride डाला। किसके ऊपर? Benzene Diazonium Chloride के ऊपर। और इसका दूसरा अल्टरनेटिव मेथड क्या है? तो आप कॉपर पाउडर ले लो, copper powder in presence of HCl, copper powder in presence of HCl ले लो। इसे किसने दिया था? इसे गैटरमैन ने दिया था। तो गैटरमैन ने कॉपर पाउडर लिया और सैंडमेयर ने Cuprous Chloride लिया। अब दोनों लेने पर आपको एक ही चीज मिलेगी, क्या? Chlorobenzene. डायरेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपका? Chlorobenzene आपका बन जाएगा, Chlorobenzene दोनों में बन जाएगा। अब ध्यान रखो एक बात और, अगर कोई तुमसे पूछे ये क्लोरीन कौन सा क्लोरीन है, मतलब क्लोरीन यहाँ पे दो थे ना, एक तो खुद डाइएजोनियम क्लोराइड में लगा हुआ था ये वाला क्लोरीन, और एक आपने डाला है ये वाला क्लोरीन, तो दोनों में से ये कौन सा क्लोरीन जो इसके ऊपर लगा के, ठीक है ना, ये क्लोरीन कौन सा है? तो यहाँ ये HCl वाला है और यहाँ ये Cuprous Chloride वाला है, ये वाला क्लोरीन ये नहीं है, ठीक है ना, ये वाला क्लोरीन ये नहीं होता है, ध्यान रखेंगे इस बात को। ओके, और अगर मैं तुमसे एक और क्वेश्चन पूछूं कि दोनों रिएक्शन करा सकते हैं तो फिर इनमें से बेटर कौन सी है, मतलब विच रिएक्शन इज बेटर, कौन सी रिएक्शन बेटर है? तो आंसर है सैंडमेयर, क्योंकि इससे यील्ड अच्छी मिलती है। यहाँ पे यील्ड मतलब जो प्रोडक्ट की क्वांटिटी है वो अच्छी बनती है, साफ सुथरा होता है, ज़्यादा बेटर आपको रिजल्टेंट फाउंड होता है। तो आप क्या बोलोगे कि गेटरमैन से अच्छा है सैंडमेयर रिएक्शन, तो सैंडमेयर वाला ज़्यादा अच्छी रिएक्शन है। I hope आपको ये Conversion समझ में आ गया हो, आसान लगा हो, कोई दिक्कत ना रही हो। और इसके लिए मैंने चैप्टर कौन से पढ़े हैं, तो आप इसके लिए हेलो एल्केन्स हेलो एरीन वाला चैप्टर भी पढ़ सकते हो, बट अगर बेस्ट तरीके से सीखना है तो फिर आपको अमाइन वाला चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, दोनों ही ट्वेल्थ क्लास में है, ठीक है ना। तो अमाइन वाला चैप्टर आपने अगर पढ़ लिया है तो आपको ये रिएक्शन बहुत अच्छे समझ में आ जाएगी, ये Conversion बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। I hope आपने एंजॉय करा हो Conversion को, कोई डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कमेंट करके पूछ सकते हैं, आप टेलीग्राम पे जाके मुझसे पूछ सकते हैं, आप आ, मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, कहीं भी।